नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो मैं डॉक्टर कपिल, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे phobia के बारे में। ये phobia मतलब डर की बीमारी। साथ ही साथ इसकी पांच ऐसी बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा जिनके इस्तेमाल से आप phobia यानी डर की बीमारी से निजात पा लेंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सारी मेडिसिन आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। जो साइन एंड सिम्टम्स, जो लक्षण दवा के मैं आप लोगों को बताऊंगा, यदि वे आपसे मैच करते हैं तो वो पर्टिकुलर मेडिसिन आपको यूज़ करनी है, अन्यथा सारी मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी है। यदि कोई, कोई साइन एंड सिम्टम्स छूट जाता है तो आप कमेंट करके मुझे बताइएगा, पर्टिकुलर जो मेडिसिन आपके सिम्टम्स पे सूट करेगी वो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि ये phobia होता क्या है। दोस्तों, phobia एक प्रकार का मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें आपका ब्रेन आपकी थॉट्स के खिलाफ काम करता है। phobia जो है आपको पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट से हो सकता है, पर्टिकुलर सिचुएशन में हो सकता है या पर्टिकुलर एक्टिविटी से हो सकता है। इसमें जो है आपका कोई कंट्रोल नहीं होता और पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा फियरफुल हो जाता है। कई बार तो ये होता है कि पेशेंट बेहोश भी हो जाता है, इतना खतरनाक phobia हमने कई बार देखा है। अब ये phobia जो है ये डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। जैसे किसी ऑब्जेक्ट्स की यदि हम बात करें तो ऑब्जेक्ट्स में ऐसा होता है दोस्तों कि किसी को पिन phobia होता है। पिन phobia जिसमें साइलेशिया मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। मतलब पेशेंट को किसी भी नुकीली चीज़ से डर लगेगा। पेशेंट यदि बिस्तर पे सोने जा रहा है तो सबसे पहले देखेगा कि इसमें कोई पिन तो नहीं है, कहीं बैठने वाला है तो कोई नुकीली चीज़ उसे चुभ ना जाए। तो नुकीली चीज़ से डर जो होता है उसे हम पिन phobia कहते हैं। कई लोगों को ब्लडोफोबिया होता है, मतलब ब्लड से डर। यदि वो किसी का ब्लड देख लें तो वो तुरंत बेहोश हो जाते हैं, उन्हें घबराहट हो जाती है, उन्हें बेचैनी हो जाती है। किसी किसी को क्लस्ट्रोफोबिया होता है, मतलब थोड़ी सी भी छोटी जगह पे यदि वो चले जाएं, जैसे छोटी कार में कोई पेशेंट सफ़र कर रहा है क्लस्ट्रोफोबिया का, तो वो कार को रुकवा देगा कि भैया मुझे बाहर निकालो। मतलब छोटी जगह से डर। भले जगह बड़ी है, पर्याप्त जगह है, लेकिन पेशेंट को फील होगा कि वो छोटी जगह में कुंध सा गया है, इसे हम क्लस्ट्रोफोबिया कहते हैं। इसी प्रकार से बहुत सारे फोबियास होते हैं, मल्टीपल फोबियास होते हैं, जिसे यदि मैं गिनाने बैठूंगा तो पूरा वीडियो मैं गिना भी नहीं पाऊंगा। हर एक चीज़ से phobia हो सकता है। किसी किसी को आजकल बहुत ज़्यादा मोबाइलोफोबिया हो रहा है। मोबाइलोफोबिया मतलब मोबाइल से भी पेशेंट को डर लगने लगा है कि यदि घंटी बजी तो पेशेंट को डर हो जाएगा कि हो सकता है पता नहीं किसका फ़ोन आ गया है। तो इस तरह से डिफरेंट फोबियास होते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को फोबियास के लिए पांच ऐसी बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूं जिन्हें आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छे से समझिएगा। पूरे साइन एंड सिम्टम्स के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा और यदि आपके पर्टिकुलर मेडिसिन से सिम्टम्स मैच करते हैं तो बेझिझक होकर आप इन दवाइयों को इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी सबसे पहली मेडिसिन आती है एकोनाइट। दोस्तों, एकोनाइट जो है phobia के लिए होम्योपैथिक में एक किंग मेडिसिन मानी गई है। phobia एंड रेस्टलेसनेस आल्सो, घबराहट बेचैनी के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। मैंने बहुत बार ऐसा देखा है कि पेशेंट आकर क्लिनिक में बताते हैं कि सर मुझे तीन दिनों से बहुत घबराहट हो रही है, मैंने तरह तरह की मेडिसिन ट्राई किया हूँ लेकिन मेरी बेचैनी नहीं जा रही है, मुझे नींद नहीं आ रही है और पानी की प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है। तो इस कंडीशन में जो है हम पेशेंट को एकोनाइट वन एम पोटेंसी में देते हैं। तो phobia में क्या लक्षण मिलेगा?
एनी काइंड ऑफ phobias, आपको कौन सा phobia है मायने नहीं रखता, यदि उस phobia के साथ आपको फियर ऑफ डेथ और साथ में एंजाइटी मौजूद है। आपको क्लस्ट्रोफोबिया है, आपको ब्लडोफोबिया है, आपको मोबाइलोफोबिया है, आपको पिन phobia है, आपको नाइफ phobia है, चाकू से डर लग रहा है, हथियार से डर लग रहा है, आपको भीड़ से डर लग रहा है, आपको बाइक में बैठने से डर लग रहा है, आपको रोड क्रॉस करने से डर लग रहा है, आपको एनिमल phobia है, आपको डॉग phobia है, any kind of phobia you have, यदि if the, uh, phobia is present with restlessness and fear of death, यदि आपको मृत्यु का भय उस समय लगता है तो you can use aconite one M potency frequently. ये पेशेंट को हम पाँच-पाँच मिनट पे भी रिपीट करवाते हैं। एंड बिलीव मी, पेशेंट को चार से पाँच खुराक देते से ही पेशेंट क्लिनिक में बैठे-बैठे ही बोल देते हैं कि yes sir I feel better. तो यदि आपको phobia है with restlessness, anxiety and the fear of death का सिम्टम्स मौजूद है तो you can use aconite. Aconite के सेकंड ग्रेड पे हमारी मेडिसिन आती है आर्सेनिकम एल्बम। जी हाँ दोस्तों, आर्सेनिकम एल्बम भी phobia की बहुत बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसका पर्टिकुलर सिम्टम्स ये रहता है कि पेशेंट को रेस्टलेसनेस महसूस होती है, साथ ही साथ पूरी बॉडी में वीकनेस महसूस होती है। ध्यान रखिएगा, रेस्टलेसनेस तो हमारी एकोनाइट में भी, मतलब घबराहट तो एकोनाइट में भी मौजूद है, लेकिन एकोनाइट में फियर ऑफ डेथ मौजूद है। If the symptoms is same as aconite, you have phobia but you don't have fear of death, so you can use arsenicum album one M potency. Frequently dose repeat करते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट में पेशेंट को पिलाते हैं एंड थ्री टू फोर डोज में पेशेंट बेटर फील करने लगते हैं। साथ ही साथ मैंने ये देखा है कि मैं एक क्लिनिकल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ कि whenever the patient is came from dyspnoea, asthma like symptom, patient कई बार आके बताते हैं कि सर मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, हम स्टेटो लगा के सुनते हैं कि हाँ पेशेंट को अस्थमा है, तो उस कंडीशन पे हम एकोनाइट और आर्सेनिक दोनों ही मिक्स करके वन एम पोटेंसी में हर दो दो पाँच पाँच मिनट में पेशेंट को पिलाते हैं। और patient, believe me friends, patient बैठे बैठे चार से पाँच खुराक में बोलता है कि सर आई फील बेटर। मतलब इतना फास्ट रिजल्ट हमें इन होम्योपैथिक दवाइयों का देखने को मिलता है। आइए दोस्तों बात करते हैं हमारी नेक्स्ट मेडिसिन की। तो हमारी थर्ड मेडिसिन है stramonium. If you have symptom of claustrophobia, आपको छोटी जगहों से डर लगता है और आपका मन करता है कि मैं यहाँ से बाहर निकल जाऊँ। कई बार मैंने देखा है कि पेशेंट कार में सफ़र करते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि वो कुंद से गए हैं, बहुत छोटी जगह में पैक कर दिए गए हैं, तो उन्हें अचानक से ऐसी डिज़ायर होती है कि मैं इस जगह से किस तरह से भाग जाऊँ। पेशेंट कई बार बस में सफ़र कर रहा होता है तो वो बस को रुकवा देते हैं और बाहर निकल जाते हैं। पेशेंट कई बार कमरे में होता है तो वो कमरे से बाहर निकल जाना चाहता है। साथ ही साथ उसे अंधेरे से डर लगता है, सुनसान जगह से डर लगता है। पेशेंट अकेला जो सुनसान रास्ता होता है अकेले उसे पार नहीं कर सकता, उसे किसी ना किसी का साथ चाहिए होता है। कई बार इस तरीके का जो phobia होता है वो बच्चों में पाया जाता है। जो डरपोक बच्चे होते हैं ना, वो मम्मी पापा का हाथ हमेशा पकड़ के रखते हैं, होल्ड करके रखते हैं कि कहीं हमें अकेला ना छोड़ दिया जाए। तो फियर ऑफ अलोन में भी आप स्ट्रामोनियम बहुत शानदार तरीके से यूज़ कर सकते हैं। स्ट्रामोनियम वन एम पोटेंसी में आप फ्रिक्वेंटली यूज़ कर सकते हैं। यदि आपकी कंडीशन एक्यूट है, मतलब अभी आप फियरफुल स्टेज में हैं, और ये जो फोबियाज होते हैं इनकी एक ब्यूटी ये होती है कि ये स्टेजेस में आते हैं, मतलब आपको आज परेशान किए, दो तीन दिन ठीक रहेंगे, चौथे दिन आपको फिर परेशान करेंगे, कुछ घंटों के लिए, कुछ मिनट्स के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए।
तो यदि आपके सिम्टम्स जो है वो एक्टिव हैं, अभी तत्काल आपको फियर लग रहा है, तो वन एम पोटेंसी आपको फ्रिक्वेंटली रिपीट करनी है। तत्काल पाँच पाँच बूंद जीभ पे डालना स्टार्ट करिए, हर एक एक दो दो मिनट पे डालिए, आप देखेंगे कि तीन चार खुराक में ही आपको पंद्रह से बीस मिनट में बहुत अच्छा आराम मिल जाएगा। यदि आपके सिम्टम्स जो हैं वो थोड़े से क्रॉनिक हैं, आपको अभी तत्काल कोई पैनिक अटैक नहीं है, कोई phobia का अटैक नहीं है, so you can use this medicine one M potency once daily और ट्वाइस डेली भी आप यूज़ कर सकते हैं, दिन में दो बार तक आप ले सकते हैं इनको। आप देखेंगे कुछ ही हफ्तों के इस्तेमाल से आपका जो phobia का अटैक है उसकी फ्रिक्वेंसी जो है वो बढ़ने लग जाएगी। यदि आपको तीन दिन में अटैक होता तो अब आपको हफ्ते में पड़ेगा, फिर धीरे से वो पंद्रह दिन में, महीने भर में, ऐसे करके धीरे धीरे आपका phobia चला जाएगा। तो स्ट्रामोनियम के सिम्टम्स आप लोगों ने जान लिया। पेशेंट अंधेरे से डरेगा, अकेलेपन से डरेगा, सुनसान जगह से डरेगा, छोटी जगहों से डरेगा, उसे डर लगता है कि मैं कहीं क्लोज ना हो जाऊं, कुंध ना जाऊं। तो ये सिम्टम्स होते हैं स्ट्रामोनियम के। इसके बाद में हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है फास्फोरस, जो कि स्ट्रामोनियम से सीधी उल्टी होती है। इसका जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि कई बार पेशेंट बताते हैं कि हमें ज़्यादा ओपन वाले प्लेस से, हाइट से डर लगता है। तो फास्फोरस इस कंडीशन में बहुत शानदार काम करती है। If you have fear from open place और आपको ऐसा लगता है कि ज़्यादा मैं खुली जगह पे पहुंच जाऊंगा तो मुझे बहुत ज़्यादा डर लगेगा, मुझे बहुत ज़्यादा भय लगेगा, पेशेंट कई बार तो ओपन एरिया में जाना ही नहीं चाहता, तो इस कंडीशन में फास्फोरस बहुत अच्छा काम करती है। If you have the fear of height, आपको ऊंचाई से बहुत ज़्यादा डर लगता है, तो अर्जेंटम नाइट्रिकम एक बहुत शानदार मेडिसिन है। अर्जेंटम नाइट्रिकम का जो पेशेंट होता है वो मीठा बहुत ज़्यादा खाता है, उसमें स्वीट्स की बहुत ज़्यादा डिज़ायर होती है। हाइट से डर लगता है, साथ ही साथ ऊंची बिल्डिंग्स को देख करके भी डर लगता है। पेशेंट तो कई बार ऊंची बिल्डिंग्स के पास से क्रॉस भी नहीं हो पाता, इस तरह की कंडीशन होती है अर्जेंटम नाइट्रिकम के पेशेंट की। दोस्तों इसके बाद में हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है लाइकोपोडियम। यदि आपको डर लगता है कि आप कहीं मेमोरी कहीं वीक ना हो जाए, आप चैलेंज में कहीं फैल ना हो जाए, आपको फ्यूचर की बहुत ज़्यादा एंजाइटी रहती है, स्टूडेंट्स हैं तो आपको भविष्य की चिंता बहुत ज़्यादा रहेगी कि मेरा एग्ज़ाम कैसा होगा, मेरा पेपर सही जाएगा या नहीं जाएगा। यदि आप बिजनेसमैन हैं और आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फेयरफुल कंडीशन रहेगी। लाइकोपोडियम का जो पेशेंट होता है वो इंटेलेक्चुअली कीन होता है, वो भविष्य को देखकर चलता है हमेशा कि भविष्य में मेरा क्या होगा। तो ये भविष्य की जो चिंताएं हैं, भविष्य का जो डर है, उसको ख़त्म करता है लाइकोपोडियम, जो मेरे ख्याल से बहुत सारे पेशेंटों में मिल जाएगा। Even I have also intellectually keen, lycopodium medicine मुझको भी बहुत अच्छा सूट करती है क्योंकि मुझे भविष्य की चिंता बहुत ज़्यादा रहती है। तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ बहुत अच्छी शानदार होम्योपैथिक मेडिसिन कि यदि आपके लक्षण मैच करते हैं, इसके बाद भी इतने सारे लक्षण हैं फोबियास के जिसे मैं एक्सप्लेन ही नहीं कर पाता एक वीडियो में। यदि आपको चाकू से डर लगता है तो उसकी मेडिसिन अलग है, यदि आपको बाइक से डर लगता है, यदि आपको रेलगाड़ी से डर लगता है, यदि आपको एनिमल्स से डर लगता है, एनिमल्स से यदि डर लगता है तो आप सिफ्लाइनम मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, आप मेडोराइनम मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही बहुत अच्छा काम करती है। तो यदि आपको किसी पर्टिकुलर चीज़ से डर लगता है, पर्टिकुलर चीज़ से phobia है, तो आप कमेंट्स कर दीजिए, उसकी मेडिसिन मैं आप लोगों को ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा।
और I hope दोस्तों इन दवाइयों से आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच. यदि अब भी आपके कोई डाउट्स हैं, आपके मन में कोई विचार हैं तो आप कमेंट के माध्यम से मुझसे जरूर पूछिएगा।